आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और आज आपकी डेट है एक दिसंबर 2021 को यूपी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट आपका घोषित कर दिया गया है। और दूसरी सूचना है इस वीडियो में UP RO ARO 2021 परीक्षा सेंटर में कुछ बदलाव किया गया है। इन सही पॉइंटों को हम देखेंगे इस वीडियो में। और जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर वह सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलती रहें और इसी चैनल के माध्यम से सरकारी नौकरियों के बारे में जानकारियाँ दी जाती हैं। तो देखिए आपके सामने ये नोटिस है जो कि जारी कर दिया गया है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा, और इसमें आज की डेट आपकी लिखी है एक दिसंबर 2021 और इसमें दे रखा है कि सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2021 तथा सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2021 का रिजल्ट आपका डिक्लेयर किया जा चुका है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा दी है, वह सभी अभ्यर्थी जो हैं वेबसाइट पर जाकर जो हैं लोक सेवा आयोग की अपना रिजल्ट देख सकते हैं। और ये आपका जो है रिजल्ट आज ही जारी हुआ है। हाँ, क्योंकि हमने आपको चार दिन पहले एक वीडियो प्रोवाइड कराई थी, उसमें आपको बताया था कि यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा का जो रिजल्ट आपका है वह पूरा तैयार हो चुका है और जल्द जारी हो जाएगा। और ये बात हमारी सत्य सिद्ध हुई है, आज ही आपका रिजल्ट घोषित किया जा चुका है। अब इसमें जो है ऐसे अभ्यर्थी जो पास हुए हैं वह मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। तो ये ध्यान रखें, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में आप लोग शेयर कर दें ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने प्रारंभिक परीक्षा दी है पीसीएस की, उनका रिजल्ट आपका डिक्लेयर किया जा चुका है। और ये बात हम आपको पहले बता चुके हैं कि प्रारंभिक परीक्षा में पंद्रह गुना अभ्यर्थी पास किए जाएंगे जो कि मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। और ये पहली बार ऐसा मौका हुआ है कि पंद्रह गुना अभ्यर्थी पास किए गए हैं यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा में, जो कि मेंस परीक्षा देने जाएंगे। अब उनका पूरा रोल नंबर जारी किए गए हैं। आप लोग लोक सेवा आयोग की जो वेबसाइट है उस पर जाकर चेक कर सकते हैं।
और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको ये कैसी लगी। और इसके बाद हम देखते हैं दूसरी सूचना। दूसरी सूचना उन अभ्यर्थियों के लिए है जिनकी परीक्षा है यूपीपीसीएस की, यानी कि आर ओ ए आर ओ। इसमें दे रखा है कि यूपीपीएससी यानी कि R O A R O exam 2021 Uttar Pradesh public service commission द्वारा 5 दिसंबर को 2021 को यानी कि आर ओ ए आर ओ के पदों पर भर्ती के लिए एग्ज़ाम आयोजित करवाया जाएगा। लेकिन प्रारंभिक परीक्षा से पहले ही गोरखपुर और मिर्ज़ापुर में तीन एग्ज़ाम सेंटर को बदला गया है। और ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है वो दोबारा चेक कर लें। अगर आप लोग गोरखपुर और मिर्ज़ापुर से हैं तो अपना एडमिट कार्ड को आप लोग दोबारा चेक करके जाएं, क्योंकि कुछ बदलाव किया गया है और आपको हम दिखाएंगे इसी वीडियो में। और ये जानकारी हमें जी न्यूज़ चैनल के माध्यम से मिली है, जो कि एक ऑथेंटिक चैनल है। और आज ही आपका ये बदलाव किया गया है सेंटर पे, यानी कि कुछ सेंटर में बदलाव हुआ है। तो देखिए आपके सामने लिखा है कि इन सेंटर को बदला गया। भारतीय इंटर कॉलेज एफसीआई रोड, यानी कि ये गोरखपुर ब्लॉक ए की जगह इस्लामिया कॉलेज ऑफ कॉमर्स, यानी कि इसमें सेंटर चेंज कर दिया गया है आपका। और ये ब्लॉक बी के स्थान पर Islamia girls inter college Zahirabad, यानी कि गोरखनाथ गोरखपुर को एग्जाम सेंटर बनाया गया है। तो ऐसे अभ्यर्थियों को आप लोग वीडियो शेयर कर दें जिनकी परीक्षा गोरखपुर और यानी कि मिर्ज़ापुर में है, वो अपना सेंटर को चेक कर सकते हैं, कभी कुछ बदलाव उनके में हुआ है। और इसके बाद हम देखेंगे आगे जो कि महत्वपूर्ण सूचना है, जो परीक्षा देने जा रहे हैं 5 दिसंबर 2021 को। तो देखिए इसमें लिखा है कि मिर्ज़ापुर में यह सेंटर बदला गया और इसमें लिखा है कि मिर्ज़ापुर का के बी पी जी कॉलेज, यानी कि ये मिर्ज़ापुर के स्थान पर Pandit Mahadev Prasad Dubey inter college Kotwa Chunar road Mohanpur Mirzapur को एग्ज़ाम सेंटर बनाया गया है। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण सूचना थी हमारे इस चैनल के माध्यम से। अगर कोई परीक्षा से पहले कोई और अन्य जानकारी होगी तो हम आपको इसी चैनल से चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर प्रोवाइड करा देंगे। इसलिए आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। धन्यवाद।